हेलो फ्रेंड्स में नाम है देवयं दिवारी और आज मैं आपको बताओंगा कि हम जो खाना खाते हैं वो कितने केटिगरी का होना चाहिए मील्स क्या होता है स्नैक्स क्या होता है इस तीन चीज के बारे मumen को बताओंगा तो Pak sought चुरू करते हैं प्रृट्रेक्टिंग फूड और तीसरे करणी का नाम है बॉडी बेल्दिक फूड अगर हम बात करते हैं अनरजी की में घुवविंघ पुड में तो इसमें आयेगा रोटी सब्धिर दाल जो हम चाषब लाइफ में खाते हैं और अगर हम बात करते हैं प्रोटेक्टिंग फूट की तो इसमें आएगा फूट्स और ग्रीन वेजटेबल्स जिस्ते कि हमारे बॉडि की इम्मुनिटी बढ़ती है हम जल्दी बीमार ने पड़ते हैं और अगर हम बीमार पड़ते हैं तो जल्दी से अपने आपको रिकोवर कर सकते हैं यह हमारे इम्मुन सिस्टेम को बूश्ट करती है तीसरी के बात करते हैं जिसका नाम है बॉडि बिल्दिंग फूड इसमें आएगा मिल्क घी चीज बटर और अगर आप नॉन वेज हैं तो इसमें आप एड़ कर सकते हैं फिश एग चि आप लाते हैं तो उनमें इम्मुटी कम होगी वह जल्दी बिमार पड़ जाएंगे क्योंकि फूर्स और ग्रीन वेजटेबल्स जो होते हैं वह हमारे बॉडि को प्रोटेक्ट करते हैं हमारे बॉडि की इम्मुन सिस्टम को इंप्रूव करते हैं दोस्तों बाइश समझते दोस्ते बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमको अपना बयोजिकल मेंटिंग करना चाहिए हमको ब्रेक्फास्ट लँच और डिनर सब एक ताइम पर करना चाहिए दोस्तों वाइच समझते हैं स्नक्स क्या होता है स्नक्स मिल्स स्मॉल मिल बिट्विन मिल तो अगर आप ब्रेक् करेंगे तो आप हेल्दी होंगे आपको बढ़ेगे और आपके बोडी ग्रुब करती रहेगे तो दोस्तों आज की वीडियो में में आपको बताया कि हमारा छिर्ड नि को सब्सक्रायब करेंगे और मिल्स क्या होता है और उन्सनाएक्स– 20 के लिए बारINT कि झाल झाल